आप कर रहे हैं, आगे कोश्शन निममोर 4, क्या करता है? x2 x3 ydx बलस x2 y tan x dy किसी को सूच करो? किसको कर दो? किसी को भी ले जाओ, भाद में minus को भी देना चाहिए तो आप कहा रहा हो, x1 लिखो लो, इसको यहां कर दिया basically हमारा main concern यहीं होता है कि जो y वाली टर्म है वो पॉजिटिव रहा जो x वाल है अगर नेगटिव हो तो वही नेगटिव हो टो कैसे 6 स्कुर्वाइब तन x dy is equal to minus 6 स्कुर्वाइब एक्स tan y dx अब separate करो कैसे एक बार भी एक बच्छा मैं वैसे बोल ले तो खुद बेटर रहे हो एक्स तन x योदर आजएगा और tan y cross multiply तो क्या बना 6 स्कुर्वाइब अपॉन tan y dy minus 6 स्कुर्वाइब एक्स tan x dx अब इसके बाद क्या कर देना में रिखो integration अब क्या कर दूं इंटिग्रेटिंग बोच साइड फाइनली कैसे करूंगा एक तरीक और भी वैसे तो इसका बट लेट करो बेटर रहेगा लेट कर रहेगा tan y को क्या स्कुर्वाइब यहां पर भी लेट करोगे tan x is equals to u don't don't let t w का सकते कोई issue नहीं है यानि कोई और variable स्कुर्वाइब एक्स tu यह क्या होगे मेरा dt upon me t square t is equals to minus tu upon में right क्या बनेगा इसका log mod t minus log mod u plus log c याद है ना log कब कब लगाने कब कब लगाने कब दोबार बता होगे बता हो y की साइड लॉग हो पहला दूसरा क्या जब x की सारी साइड लॉग वाली हो तीसरा जब दोनों पर लॉग हो तो भी करना है नो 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 यह गल्ती मत करना नहीं पर बढ़ी होगी अगर हुई तो अनिवेज अब क्या हो सकता साइड दिमाग लगाओ पहले वैले वाल्यू डालते तरह लॉग टी की वाल्यू tan y minus log mod tan x log c right log tan y log tan x this equals to log c log tan y upon tan x into tan x is equals to log c right वाइदा log to log कर गया tan y tan x is equals to c check करना यह answer है दोनों तरफ लॉग है तो फट सकता है अब पता लग गया चले आगे question number 7 एटम करो right now return कैसे करना है अब यह बेटा देखते है य लॉग य दी एक्स क्या कर आपने बेटा hold on इसको यह भीज़ दो अब खेल यहां शुरू होगा integrate integrate करा मैंने इसका integrate तो बच्चा जट से बोल देगा इसके एक मिनट मैं कुछ बच्चो का नाम ले रहा हूँ कुवर प्राची इसका integration बताओ कैसे होगा after that connect इसका integration कैसे होगा दी एपन वाई लॉग वाई का बाकिसे बहाँ हैंड रिस कर सकते हैं exercise 7.2 का question नहीं है प्राची can you tell me try तो करो गलती तो बोलो यही है तो डर क्यों रात है इतना बिटा try नहीं करेगा कैसे काम चलेगा यही है मेरे बच्चा let कर लोगे क्या log y को t log y का derivative तो ड्वाई ड्वाई टों राइड द्वाई द्वाई ड्वाई द्वाई द्वाई टो अगे लिग दो ठाके यह रो लगाके टीक है यह ओगे ड्वाई ड्वाई एक्स dt अपॉन में t right dx बाई एक्स कितना होता है मेरे बच्चा log mod x मैं ऐसे लिख लो इसको पहले dt अपॉन में t log mod t log mod x plus log c right y t की बाल्यों रग दो log log y क्लिकने की दूर होती ही लिए क्योंकि लॉक और मिटली पॉजिटिव होगा log cx right log से log कड़ गया पहले तो क्या वो confusion confusion बोलो कहाँ पर अगर आप ले सकते हो विनो उसके आप कैसे कर लिए अगर आपके टीना यह मैं वाय क्या है को दिए वाय क्या बना आपका को कि है कौन सा लोग वाला तो वन भाय लॉग वाय का अपने इसे बटा लॉग वाला फॉर्म ला कब बनते है बिटी वाय टी हो यह दी वाय वाय हो और यह यह ब्लिप्लाई में आगया इसलिए लॉग वाला फॉम्ला नहीं बनेगा clear? yes or no? एक मिनट चल यागे? ओके लॉग से लॉग कट है, तो लॉग वाय कितना हो गया? CX तो फाइनली वाय कितना हो गया? T की पावर? CX यह यह अंसर है? चेक कर लो पर इससर नोट फिर आगे चलते हैं हम लोग चलो यह कोशन देखके बच्चा घवरा जाएगा? में तो इसलिए इसको उठाया है अब पेपर में छोड़के आजाएगा घवरा आगया कुछ ही नहीं है जबकि कॉस D वाब डी-X है कॉस को महां बिद्धो क्या देखा? कॉस इन्वर्स ए कॉस इन्वर्स ए हो गया? यस और नो? D x को देखके बिद्धो D y is equals to कॉस इन्वर्स ए into D x integrate कर दे D y सर एक चीज और सुन लो अब क्या है मैं थोड़ा सा इसकी integrating integrating both side ना लिखने की D y cos inverse A D x अब एक बात समझ लेना मेरे बच्चा ध्यान से कि D y का integration तो y है और क्योंकि cos inverse A constant है तो उसका integration x तो y is equals to x into cos inverse A plus D अब value निकान नहीं बटा y की value 1 put करो x की value 0 y 1 x 0 c 1 तो answer क्या है इसका y is equals to x cos inverse A plus 1 बोले इस और नो यह था answer was it tough तीक है अब एक question 11 है उसे करके दिखाव right now चलिए यह question है solution निकालना है इतना common sense वैसी है आप में क्या करना है इसको कैसे करूंगा सर इसको यहां बेग दूँ इसको यहां बेग दूँ वहाँ एक काम करते है dy यहीं पर रहा 2 x square plus x upon में x q plus x square plus x plus 1 कितने बच्चों ने यही बना ली थी पहले यह बताओ यह बना ली यहां तक तो हो गया integrating both side यह भी कर लिया होगा सबने sales के बाद ही शुरू है बस separate भी कर दिया है ना नीचे अगर आप देखो factors बन रहे है क्या factor है x per common x plus 1 plus 1 dy online में correct answer आच चुका है x square plus 1 x plus 1 कौन सा topic हुआ बटा यह partial fraction partial fraction यूज हो रहा है यहां पर सर मैंने तो partial fraction सीखा ही नहीं सर मैं miss था मेरा सर मैं सो रहा था whatever कुछ भी था यहां सीख लो कैसे करते हैं अब खेल इस side कर किससे solve कैसे करना है क्या है मेरा यह मैं दो की side लिख रहा हूँ 2x square plus x upon me x square plus 1 x plus 1 कैसे करूँगा मेरे बच्चा quadratic जहां से देखो linear है यह linear और यह quadratic क्या हो जाएगा सर linear को कैसे लिखते हैं इसको समझना इसने नहीं सीखा हूँ देखो जो quadratic होता है जिसके factor नहीं हो सकते उसको हम लिखते है ax plus b याद है ax plus b upon me यह पूरा x square plus बोले याद पहले clear दुबारा अच्छे इतना याद है कि linear वाले को x plus 1 को मैं ऐसे लिखता हूँ single यह याद है linear वाले को linear जिसकी power 1 हो इस quadratic को हम क्या से लिखते है quadratic का होता है ax plus b x square plus 5 होता तो उसका क्या बनता dx plus e quadratic वाले के अंदर हमने कैसे लिखना होता है हमने लिखना होता है ax यह लगाने लगाने plus b q वाला भी है नहीं अगर मालने मेरे रहता है x square plus 4 एक और होता तो इसका क्या बनता आप बताब मैंने पूछा यह मालने मेरे रहता x square plus 4 इसका भी क्या बनता dx plus e अब point clear हो गया चले आगी उसको stall कैसे करते है खेल यहाँ पर है बिटा calcium करो पहले तो अब it's your choice आप calcium करो आप इसके बचा abc की value नकल मार के लिख दो कीचा कुछ नहीं number काट सकता और बताओ x square plus 1 x plus 1 clear? अब कैसे है sir याद इसको कैसे solve करते थे देखो बिटा ध्यान से यहाँ पर हम पहले x को 0 इस value को 0 बनाएंगे तो क्या put करू? x की value minus 1 रखो 2 into minus 1 का square plus minus 1 ठीक है? is equals to यह पूरा क्या हो जाएगा? यह पूरा क्या हो जाएगा मेरे बच्चा? एक सिंग प्लीज यह पूरा क्या हो जाएगा मेरे बच्चा? ax plus b यह कितना हो जाएगा? 0 2 into minus 1 का square? 2 minus 1 यह 0 यह क्या हो गया? 2c 1 is equals to 2c c कितना हो जाएगा? by 2 अब अब x को क्या रहा हूँ? 0 यह क्या हो जाएगा? a into 0 plus b 0 plus 1 c plus 1 plus 1 j 0 c कितना हो जाएगा? b plus c b की वाली हो जाएगी? minus c c क्या था? minus 1 by 2 right? यहादा clear? अब x की वाली क्या पूर्ट करूंगा? कुछ भी रख सकता हूँ? मैं 1 रख सकता हूँ? 2 रख सकता हूँ? कुछ भी मैं prefer कर रहा हूँ 1 kod x is equals to 1 यहापर रख हूँ? 2 इंटो 1 का square plus 1 a into 1 plus b बीटा आपको समझाने के लिए मैं पूरी लंबी लिमी लाइन लिए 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 हूँ? c into 1 ka square plus 1 3 is equal to 2 a plus b 2 c right ab now c khi value rak do c or a b khi a pata ni b min ko pata hai minus 1 by 2 c kitna hai miru bachcha 3 kya thai miru 2 a minus 1 by 2 kita thai miru plus 1 kya thai miru plus 1 kya thai miru kya thai miru kya kya abh ya ham acha 0 lik bahta hai sabse pahle hik galti kya nak achi hai 1 1 kya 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 kita hai divide hoon hai knaki minus ye galti kari hai kisine check kelle na 1 plus 1 by 2 is equal to a a kya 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 hetna hou gamma ab Airlines kụcab 2 x square plus x upon may x2 plus 1 x plus 1 a x plus b a कितना है 3 by 2 x ठीक है plus b b कितना है तो मैं डिरेक्टी इस अपिर कोर दू वैसे अब आउन में x2 plus 1 statement 3 x by 2 minus 1 by 2 upon me x2 plus 1 यहां था clear plus c कितना है c 1 by 2 1 by 2 upon x plus 1 यहां था clear डिरेक्टी आप कर सकते 1 by 2 x plus 1 बोलो यहां था clear होगा yes or no अब देखो मैंने क्या करा a b c की value जो a b c निकाल है उसको यहां रख दिया क्योंकि यह पूरा इसके equal था ठीक है अब यह नीचे वाला receive total यहां से 1 by 2 पामान आ सकते हैं क्यों जागा 3x minus 1 upon me x square plus 1 plus 1 by 2 x plus 1 अब integrate कर दो अब solve इसको कर इसको कर रूख सोच के बताओ पीछे वाले को solve करते है कैसे तो solve करना था किसी को नहीं आता solve कैसे करते थे आईए 1 by 2 3x minus 1 upon me x square plus 1 separate कर दो na x plus 1 कैसे आओ देखो इसको पहले इसको separate कर लिक सकता हो 1 by 2 3x upon me x square plus 1 dx इसका minus 1 by 2 dx upon me x square plus 1 yes or no इसका plus 1 by 2 dx upon me x plus 1 इसको solve कैसे करूँगा देखो यह तो formula होता है यह भी log हो जाएगा यह कैसे करूँगा solve let कर लेंगे बिल्कु सही का इस denominator को मैं let कर लूँगा निकाल लो 3 को बाहर यह लो 3 को बाहर कर दिया ठीक है 3 को बाहर कर दिया let कर लिया x square plus 1 को t 2x dx dt x dx dt y 2 यह दा clear अच्छा फिर यह नहीं क्या बन गया मेरा finally एक में एक में यह था किसका शुरू से किया रहा d y यह से मेरा क्या d y equals 2 d y क्या बने का मेरा d y2 और dt यह निदी क्या आजाए 3 by 4 dt upon me t minus 1 by 2 dx upon me x square plus 1 plus 1 by 2 dx upon me x plus 1 यह दा clear अब इसको solve करों y इसका क्या होता है 3 by 4 log mod t minus इसका क्या होता है tan inverse x इसका 1 by 2 log log mod x plus 1 इसका क्यों पढ़गे मित्वाहल का तो plus log c लिखो या रेंदू? रेंदे दूगा log c c पूछो क्यों हो? अब मैं आपको एक वैसे point बता रहा हूँ एक minute, एक minute सर, particular solution में particular solution में log c कब लिखना है general में तो मैंने बता दिया particular में log c कब लिखना है जब सारी की सारी log वाली terms हो only तब ही log लिखना log c otherwise मत लिखना I repeat particular solution में जब सारी की सारी क्या हो log वाली terms हो तब ही log c लिखना ठीक है? चले? y is equals 2 3 by 4 log x square plus 1 1 by 2 tan inverse x 1 by 2 log mod x plus 1 plus c log 1 by 2 अब मैं को पता है कि कोशन था क्या स्टार्टिंग में x कितना y 1 तो x 0 put करो y के वल्यों कितनी 1 x 0 1 is equals 2 3 by 4 log 1 right? yes or no log 1 बना 1 by 2 tan inverse 0 1 by 2 log 1 plus c पहले याद दिला दू log 1 तो पता है log 1 कितना होता है without integration differentiation के 0 बोलो point clear yes or no 1 is equals 2 0, 0, 0, 0 तो c कितना होया so y कितना होजेगा finally only c की जगा बस क्या कर दूगा मैं clear ये था question was it tough? hulk का सा क्योंकि इस बार partial भी आ गया अदर clear होगी बात? क्या? अच्छा वो मैंने जलत वह कॉपी कर दियू है क्या? क्यों ने क्यों नहीं कर रहा? प्रिकि मैंने सिरह इसके नीचे कर रहा है यहाँ इसका derivative है यहां पर डारेक्ट फार्मुला होते है वाला अब यह चोटा सा कोश्चन है 23 एक मिनी 23 लास्ट कोश्चन है बस क्या है यह बहुत एज़ी है वैसे डिवाइब डिएक्स एकी पावर एक्स इंटु एकी पावर वाई राइट एपट कर तो यह जरा आजेगा डिप्र कर दो दी गयूआ पॉन एकी आगार य के पावर कि इसको क्यों से करूँघ है इसे थे खे़े एक की पार माइनस वाई तो क्योंकि ओक और ओपन एकी पावर का का इंट्योर्पेशonly नहीं उता है इसका का इसका integration करो, e की पार minus y, फिर minus y का derivative, that is minus 1, e की पार x plus c, तो अल करने क्या करो, इसको यहां कर दो, c को यहां कर दो, तो minus c हो गया, मैं का wait, e की पार x plus e की पार y, यहां तो clear, अच्छा, minus c को मैंने बोला, आप क्या, let कर सकते हूं, minus c को कोई भी constant, let's say, आप c की जगार, या आप इसको c की जगार, इसको कर दे, तर ऐसा q, मैं का, क्योंकि mcq के अंदर, option में c वर्ड यूज कर रहा हुआ है, तो क्या बना, e की पार x plus e की पार y is equals to, यह था, clear, यह था motion, अब homework में exercise में क्या क्या आएगा, सुलनो, homework में क्या क्या नहीं आएगा, pull, accept, concept, word problems वाले, जितने question है, word problems में कॉन-कॉन से question कटेंगे, old book के लिए, accept, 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 हाँ, बोलू, अब ठीक है, अब कॉन-कॉन से question मत करना, जो paper में नहीं आते हैं, question 19, से लेकर 22 तक यह मत करना, ठीक है, और example number 14 मत करना, कर दो मत इसे, last में यह कुछ बच्चे को मैं selective कर आता हूँ, सबको नहीं कर आते हैं, paper में नहीं आते हैं, इसलिए, new के अंदर, exercise 9.3, full, वैसे actual पे इसका पूरा explanation है, आपका अप्लाइड मैच्स के अंदर, यहाँ पे बिलको explanation नहीं है, यह बहुत बेकार दे रहा है इसमें, full, accept, example 9, and question 19 से 22, first, enjoy,